किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कपास की खेती के बारे में। जैसा कि कपास की बिजाई का समय चल रहा है, ऐसे में किसान भाई मई के महीने में कपास की कौन सी वेराइटी लगाए। कपास की बुआई का जो सही समय होता है वो 15 अप्रैल से 15 मई के मध्य होता है। ऐसे में किसान भाई अगर मई के महीने में कपास की वेराइटी लगाना चाहते हैं तो उनको काफ़ी सोच समझकर विचार करना चाहिए, क्योंकि कपास की फसल में गुलाबी सुंडी और सफ़ेद मक्खी का सबसे ज़्यादा अटैक देखने को मिलता है, जिस कारण पूरी की पूरी फसल ख़राब हो जाती है। अगर आपने अभी तक कपास की बिजाई नहीं करी है तो आपको कुछ उन्नत किस्मों का चयन करना चाहिए जो कम अवधि में पककर तैयार हो जाए और उन किस्मों में बीमारियों व रोगों का अटैक भी कम देखने को मिले। इस वीडियो में आगे हम बात करेंगे कि मई के महीने में आप कपास की कौन-कौन सी वैरायटियाँ लगा सकते हैं और ये कितने दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस वीडियो में आखिर तक बने रहिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, वैसे तो कपास की अलग-अलग कई प्रकार की हाइब्रिड उन्नत किस्में आती है, जिनमें सफ़ेद मक्खी और गुलाबी सुंडी का सबसे कम अटैक देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप मई के आखिरी सप्ताहों में कपास की बिजाई कर रहे हैं तो आपको उन्हीं किस्मों को लगाना चाहिए जो कम अवधि में पककर तैयार हो जाए और उन किस्मों में शुरुआत में ही फ्लोरिंग आ जाए। नरमे की कुछ ऐसी वैरायटियाँ आती है जिनमें अंत में जब से सबसे ज़्यादा फ्लोरिंग यानी कि टिंडे आते हैं, जिस कारण उनमें बीमारियों का अटैक ज़्यादा होता है। आपको मई में उन्हीं किस्मों को लगाना चाहिए जिनमें शुरुआत में ही फल फूल आ जाते हैं। अब बात करते हैं कि आप कौन-कौन सी किस्में मई के अंतिम सप्ताह में लगा सकते हैं। तो राशि की सात सौ तिहत्तर, यह भी एक कपास की उन्नत वैरायटी है जो 160 से एक सौ पैंसठ दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस किस्म में भी शुरुआत में ही फूल, फूल से टिंडे आना शुरू हो जाते हैं, तो आप इस किस्म को लगा सकते हैं। इसके अलावा यू एस इक्यानवे कपास की वैरायटी को भी आप लगा सकते हैं। यह किस्म 155 से 160 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसके अलावा आप न्यूजीवीडू की टैलेंट वैरायटी को भी लगा सकते हैं। यह एक नई किस्म है, इसमें कीट व रोगों का अटैक भी कम देखने को मिलता है। यह वैरायटी 150 से 160 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसके अलावा अंकुर अजय कॉटन सीड्स को भी आप लगा सकते हैं। यह किस्म 155 से 160 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यानी कि अगर आप मई के अंतिम सप्ताह में कपास की वैरायटी लगा रहे हैं तो सबसे कम अवधि वाली वैरायटी आपको लगाना है जो कम अवधि में पककर तैयार हो जाए और उसमें शुरुआत में ही फ्लोरिंग आ जाए, जिससे अंत में पौधे में सफ़ेद मक्खी और गुलाबी सुंडी का अटैक ना हो और पौधा सुरक्षित बना रहे। किसान भाइयों, आप इन किस्मों का चयन कर सकते हैं जो कम अवधि में अधिक उत्पादन देती है और इन वैरायटियों में बीमारियों का अटैक भी कम होता है। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।